हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक रेगर है मैं मनुविकार सेश्रोग संवान दथा ऐसनूती तर्ग्यों हूँ महाराष्ट में अकोला में हमारा हस्पिटल है जहां नशाफूर जो लोग है इंको नशाएं अलगर चीजों की उनको घर्ती करते हैं मंदूर उनको घर्ती करते हैं नशा में शराब की नशाओं में बहुँ ज़्यादा रहाते हैं उनको शराब की नशा है और बागी अलग अलग जैसा भांग है चलस है सिगरेट्स है अबबाप आँए अब ब्रॉंग शुगर रहे है तो उनको वैसा भरती कर लें कि उनके इंका इंका हिलाश करते हैं रिरिषिदारं उनको तैयर नहीं, उनको टाइल नहींelles उनको अकेल्य व्रति करू उनको इलाज करे तो उनकाम इलाज करें तो उनको डायसान भीकिनाम की जो दौमको देते हैं और दवा का ऐसा है कि वो दवा लेनी के पाद में, यदि उसके उपर शराब लिया, तो बहुत जादा रियक्शन आती है, और रियक्शन मतलब चेहना, पूरा पतन, लाध हो जाना, खुझली आना, घबराड होना, बेचेनी होना, पसिना, छूटना, चक्कर आना, ऐसे अलग जाद में अपन गुली खा रहे ही, और उसके उपर शराब लिया, तो मरे आना ऐसे उसको बटता रों कभी-कभी एशन मर सकते है, यदि उनको कोई पहले से प्राब्लम होंगा, और ये रियक्शन आगे तो जान भी जा सकती है, तो फिर वो बेखती एक बार यहां से जाने क ये बाद में ऑभाट बार या सकत Ihnen कि घोली खाता है। और उडियक की घोली काना पड़ती है, तो उससे साव से दूर रहता है पुर कुछ लोग ऐसे होते है, आप वो गुली कहाते हैं। रिष्टा बोलते के को सग्री खताना है को रिष्टा अगeur के लिए उसान है वो खते है तो, सिस्षोच आते हैं, नो उसानको ओलते के लिए है ओलध ? आप में जबत सती भुली कि भुली दो or ठीड़े दो और उसा तो उनको फिर दिरे दिरे उनकी इच्छा तयार करना भूहें गुली देना यह कावन करते हैं अगर कभी कि ऐस वाद है कि पेशेन हां बोलता है और आमने लेता है गुली उसके लिए हमने दायसलिकराम इंप्लांट अभी वह व्यवस्ता की हुई ही तो दायसलिकराम इंप्लांट जो है वो छुड़ी दिर बिलेट्स है वो चब्ड़ी के नीचे एक छोटा सा कट मारके वह वह दालना पड़ता है छुड़ी सी जगण होगी है और उसका फिर असर करिकरी छे मेंट चलता है मतलब छे मेंट भी गुली यह नहीं तभी उसका इफेक्ट चलता है तो एक पिलेट्स हमने चब्ड़ी के नीचे डाल लिए तो छे मेंट भी गुली नहीं ज़रूद नहीं और वो एक्ति है जिए इसके ओपर शराब लेता है तो उसको काफी ज़र से रियक्शन आ सकती है तो डर के मारे फिर वो शराब लेता ही नहीं और शराब से बूर रहता है तो डायसेट्रों इंप्लांट हमने चलू किये उसके लिए कुछ दाखियोंदी की ज़रूद नहीं है भरकेंदी की ज़रूद नहीं है एक पांच-दस मिनिट की यह प्रोसीजर है और जिसमें वो पांच-दस मिनिट में आपके फ्री हो सकता है जिसको फिलेट लेना नहीं है डालके वो इंजेशन भी ले सकता है उसका एफेक्ट डेट दो मेना चलेगा और दो मेने में एक ही बार इंजेशन लेता भी हरकत नहीं तो यह जो है यह काफी लोग ऐसे होंगे कि जिनको वो गोली लेना संभव नहीं है तो जरूर यह इंप्लांट का जो ट्रीटमेंट है वो आपने करना चाहिए आपके आजवाज में काभी सारे दोग होंगे जिनको शराब की आदत है नश्याक होए हो और उससे कभी सारे नुक्सान को मा अधर से मजबूत है कि उनकी इच्छा फ्रोणने की है वो ट्रीटमेट देने को तयार है उनको यह वो टाइसल फिरांग की गोली मुह से और या वो हरोज मुह से गोली लेना नहीं है तो इंप्लांट थाय में सम्झे हो यह पैर में लगा दिया तो छे मेंने फिर गोली ले कि लिए तर्वी पे उसको इंप्लांट दाला होगा है और अभी शराप प्याइगा है तो चरूर की विडियों को शेयर करो और उनको कभी भी मतलब तुमको रहने के ज़रू नहीं आये उसी जिन उनका इलाज हो सकता है और जिल चे वो वापस जा सकते है और जिनको वर्ति मतलब जिनकी बॉडी सुप नहीं कर लिए लिवर खराव है पीलिया हो गया है या बहुत सामां को विड्रवान आने वाला है या जो लगता है कि आले आएंगा तो उनको भद्धि रखते है तो उनको भद्धि रखते है तो नाय सेलिफ्राम इंप्लांट इसका फाइदा ही तो जोड़ी वीडियो आप शेयर करो आपके वर्सेट ग्रूप के ऊपर शेयर करो आपके जेदू ग्रूप के ऊपर शेयर करो और हमारा जो संकल भैवेशनमुक्त भारत उसमें आपका भी हाथ लगा दो थैंक यू बरी मुच्छ